Hello, good morning students. Welcome to Learn India Everyday platform run by Alcaro Career Institute. तो बेटा आज हम एक नया टॉपिक लेके आपके सामने आए हैं। लास्ट क्लास में हमने अल्कोहल्स का IUPAC Nomenclature किया था। आज हम ईथर के IUPAC और कॉमन नेम को पढ़ेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो आइए बेटा हम स्टार्ट करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, जल्दी देखें। हम बात करते हैं IUPAC Nomenclature of ethers. Ether क्या होते हैं? सबसे पहली चीज मैं आपको हर बार कहता हूं, किसी भी फंक्शनल ग्रुप को आपको आइडेंटिफाई करना है तो उसको पहले अच्छे से उसकी स्ट्रक्चर को समझें, ध्यान दें। ईथर की स्ट्रक्चर क्या होती है? एक्चुअली इसमें एक ऑक्सीजन ग्रुप, आपको ऑक्सीजन एटम नजर आता है, दो कार्बन चेन। इसका रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं? दो एल्किल या दो कार्बन चेन के बीच में जब ऑक्सीजन एटम प्रेजेंट होता है, मतलब दो कंटिन्यूअस कार्बन के जस्ट बीच में, दो कार्बन के बीच में ऑक्सीजन एटम नजर आ जाए, it means ये ईथर फंक्शनल ग्रुप होगा, ठीक है। इसका IUPAC Nomenclature कैसे करते हैं, इसका IUPAC formula क्या बनेगा? तो याद रखें इसका IUPAC formula कैसे होगा, आर ओ आर, दो कार्बन, दो कार्बन चेन के बीच में जब ऑक्सीजन एटम प्रेजेंट हो तो क्या करेंगे, दोनों आर में से, यानी दोनों कार्बन चेन में से जो कार्बन चेन लार्जेस्ट हो या जिसमें कार्बन ज्यादा हो, जिसमें नंबर ऑफ कार्बन एटम ज्यादा हो, उसको तो हम बना देंगे एल्केन। जैसे इस आर को, दोनों आर सिमिलर है यहाँ पे, तो मैंने इस एक को तो बना दिया यहाँ पे एल्केन, और जो दूसरा आर बचा हुआ है जो कंपेरेटिवली इस आर के कंपैरिजन में जो छोटा भी हो सकता है या सिमिलर भी हो सकता है, ठीक है, इसको हम बना देंगे ऑक्सीजन के साथ मिलाकर एल्कोक्सी। ये एल्कोक्सी एक सब्स्टिट्यूएंट के फॉर्म में यूज करते हैं हम, सब्स्टिट्यूएंट कहते हैं या एज ए प्रीफिक्स यूज करते हैं हम इसको, ठीक है। आपको पता है जब हम IUPAC Nomenclature करते हैं तो हाइड्रोकार्बन चेन से पहले जिनका हम नाम लिखते हैं वो एज ए प्रीफिक्स होते हैं, वो सब्स्टिट्यूएंट्स होते हैं, और बाद में जो लिखते हैं वो सारे सफिक्स होते हैं। तो यहाँ आर को तो एक आर को तो हम बना देंगे एल्केन, और जो दूसरा आर बचा हुआ है उसे ऑक्सीजन के साथ मिलाकर हम लिखेंगे यहाँ एल्कोक्सी एज ए सब्स्टिट्यूएंट, ठीक है। अब आपको पता है पहले हम सब्स्टिट्यूएंट लिखते हैं फिर हम चेन लिखते हैं, तो पहले आ जाएगा आपका एल्कोक्सी और then आ जाएगा आपका एल्केन। तो एल्कोक्सी एल्केन इसका IUPAC formula बन जाएगा। ईथर्स का IUPAC formula क्या हो जाएगा, एल्कोक्सी एल्केन, ठीक है। एक बार फिर से समझ लें, ईथर में क्या होता है, दो कार्बन चेन के बीच में ऑक्सीजन एटम प्रेजेंट होता है, तो दोनों में से किसी भी आर को, अगर दोनों आर डिफरेंट हैं तो ठीक है, दोनों आर डिफरेंट हैं तो जो बड़ा आर है जिसकी कार्बन चेन लेंथ ज्यादा है उसको हम एल्केन बना लें, और जो छोटा है उसको हम एल्कोक्सी बना दें, एल्क प्लस ऑक्सी एल्कोक्सी बन जाएगा ये, ठीक है। अब समझें फॉर्मूला आपका बन चुका है एल्कोक्सी एल्केन। इस एग्जाम्पल का नेमिंग कैसे कर सकते हैं हम समझें इसमें, तो यहां आपको दोनों तरफ सिमिलर ग्रुप नजर आ रहा है, दोनों तरफ मेथिल है, इधर भी मेथिल है और यहां भी मेथिल है, मतलब दोनों तरफ सिंगल कार्बन नजर आ रहा है। तो यहां पे आप किसी को भी एल्केन बना दे, मान लीजिए इसको मैं बना देता हूं एल्केन, तो इसमें इस एल्केन में एक कार्बन है, इसको हम कह सकते हैं मेथेन, इसे हम कह सकते हैं मेथेन, और इसमें भी एक कार्बन है तो एक को आपको एल्कोक्सी बनाना है, तो इसको मैं कह सकता हूं मेथॉक्सी, तो ये आपका हो जाएगा मेथॉक्सी। अब दोनों का नाम, ये मेथॉक्सी एज ए सब्स्टिट्यूएंट होता है, इसको हम पहले लिखेंगे और एल्केन को हम बाद में लिखेंगे। तो हम क्या करें, पहले तो हम लिखेंगे इसका मेथॉक्सी, मेथॉक्सी, फिर लिखेंगे मेथेन, मेथॉक्सी मेथेन, ये इसका एक आईयूपीएसी नेम हो जाएगा। ठीक है, यहां तक। अब साथ ही साथ मैं आपको इनका कॉमन नेम भी समझा देता हूं, ध्यान से देखें। जब दोनों आर सिमिलर होते हैं, जब दोनों आर सिमिलर होंगे तो हम इसको सिमेट्रिक ईथर कहेंगे, और जब दोनों आर डिफरेंट होते हैं, इधर आर है और यहां आर डैश है, तो ये एसिमेट्रिक ईथर हो जाएगी। ठीक है, जब दोनों आर सिमिलर है तो ये भी एल्किल है और ये भी एल्किल है, मतलब ये भी एल्किल है, इसको भी आप एल्किल कह सकते हैं और इसको भी आप एल्किल कह सकते हैं। अब दोनों एल्किल, जब दोनों आर सिमिलर है, दोनों कार्बन चेन सिमिलर है, तो दोनों को एल्किल को बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, हम इसको लिख सकते हैं di alkyl, di alkyl, di alkyl ether, di alkyl ether, di alkyl ether इसको हम कह सकते हैं। ठीक है, ये इसका कॉमन नेम हो जाएगा डाई एल्किल ईथर। नेक्स्ट हम बात करें कि इस आर ओ आर डैश में क्या होगा, इसको भी आप एल्किल कहेंगे, ये आर अलग है, ये एल्किल है और ये आर डैश डिफरेंट है, इसको भी आप एल्किल कहेंगे। ठीक है, अब समझें, यहां दोनों आर सिमिलर थे, मतलब दोनों कार्बन चेन की लेंथ सिमिलर थी, तो दोनों को हम एल्किल को, दोनों एल्किल को दो बार लिखने के बजाय हमने डाई लिख दिया पहले, क्योंकि नंबर ऑफ एल्किल टू है यहाँ पे और दोनों सिमिलर है तो हमने डाई प्रीफिक्स यूज किया, डाई एल्किल ईथर। ठीक है, यहाँ क्या हो जाएगा, ये एल्किल डिफरेंट है और ये डिफरेंट है, तो दोनों जब एल्किल डिफरेंट होंगे तो फिर इंग्लिश अल्फाबेट में जो पहले आएगा, इंग्लिश अल्फाबेट में जो पहले आएगा उसे पहले लिखेंगे, तो एक एल्किल पहले लिखा जाएगा, फिर दूसरा एल्किल लिखा जाएगा, तो एल्किल एल्किल देन लास्ट में ईथर। ठीक है, तो ये इसका कॉमन नेम हो जाएगा। इसी फॉर्मूले को मैं इस एग्जांपल में समझाता हूं। यहां देखें कॉमन नेम, ये तो था आईयूपीएसी नेम, जैसे मेथॉक्सी मेथेन। हम बात करें इसके कॉमन नेम की, कॉमन नेम में दोनों तरफ आपको मेथाइल नजर आ रहा है, तो यहां हम लिख सकते हैं डाई मेथाइल। दोनों तरफ का एल्किल सेम है तो डाई एल्किल, एल्किल की जगह क्या लिखेंगे, मैथिल, तो di methyl, di methyl ether, di methyl ether, ये इसका कॉमन नेम हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट एग्जांपल समझें। नेक्स्ट एग्जांपल में आपको समझ में आ रहा है कि यहां एक तरफ ऑक्सीजन के एक तरफ तो दो कार्बन चेन है और एक तरफ इसमें सिंगल कार्बन चेन है। जब ऑक्सीजन के एक तरफ डबल कार्बन की चेन है, मतलब ये लॉन्गेस्ट हाइड्रोकार्बन चेन है, इसमें कार्बन ज्यादा है तो टू कार्बन है, इसमें केवल एक ही कार्बन है। तो आपको पता है आईयूपीएसी में हम चेन उसे सेलेक्ट करते हैं जिसमें नंबर ऑफ कार्बन एटम ज्यादा होते हैं, जिसमें कार्बन की संख्या ज्यादा हो, तो इसको तो हम बोल देंगे एल्केन, यानी ये तो हो जाएगी आपकी एथेन, ये तो हो जाएगा एथेन। और जो छोटा एल्किल है जिसमें कार्बन कम है उसको हम बना देंगे एल्कोक्सी, जो छोटा एल्किल है उसको हम एल्कोक्सी बना देंगे। एल्क में कितना कार्बन है, only one carbon, it means meth plus oxy, methoxy, इसको हम कह सकते हैं मैथॉक्सी। आईयूपीएसी फॉर्मूला क्या बन जाएगा, आईयूपीएसी नेम क्या बन जाएगा, पहले हम एल्कोक्सी लिखेंगे, एल्कोक्सी को पहले लिखेंगे, एल्केन को बाद में लिखेंगे, तो मैथॉक्सी फर्स्ट आ जाएगा इसमें, मैथॉक्सी, मेथॉक्सी, देन आ जाएगा इथेन, मेथॉक्सी इथेन, ये इसका आ जाएगा आईयूपीएसी नेम। हम बात करें इसी कंपाउंड का कॉमन नेम। कॉमन नेम हमने पढ़ा हुआ है, जब दोनों आर डिफरेंट होते हैं, दोनों आर जब डिफरेंट हैं, मतलब दोनों एल्किल ग्रुप जब डिफरेंट हैं, तो दोनों को हम बारी-बारी से लिखेंगे, पहले एक एल्किल देन दूसरा एल्किल, बट दोनों एल्किल में वो एल्किल पहले लिखा जाएगा जो इंग्लिश अल्फाबेट में एबीसीडी में पहले आता है। अब देखें यहां आपको एथिल नजर आ रहा है, टू कार्बन चेन नजर आ रही है, यहां सिंगल कार्बन चेन है, मैथिल है, यहां मैथिल एम से स्टार्ट होता है, यहां एथिल ई से स्टार्ट होता है। इंग्लिश अल्फाबेट में ई पहले आएगा, तो पहले हम लिखेंगे इसको एथिल, देन लिखेंगे मैथिल, एथिल मैथिल और फिर आ जाएगा ईथर। ये आ जाएगा इसका कॉमन नेम। यहां लिखा हुआ है टू टाइम एल्किल लिखना है देन ईथर, तो दोनों एल्किल में से जो इंग्लिश अल्फाबेट में पहले आएगा, एथिल का ई पहले आता है और मैथिल का एम बाद में आता है, तो पहले हम ई को लिखेंगे एथिल, देन हम एम को लिखेंगे मैथिल, देन ईथर। ठीक है, नेक्स्ट एग्जांपल की बात करें हम, थर्ड एग्जांपल हमारा है, दोनों तरफ आपको नजर आ रहा है कार्बन चेन, यहां भी टू कार्बन चेन है, यहां भी टू कार्बन की चेन है। तो हम आईयूपीएसी नेम की बात करें, किसी को एक को जब दोनों सिमिलर है तो किसी एक को तो एल्केन बनाना होगा, किसी दूसरे को एल्कोक्सी बनाना होगा। मान लीजिए हम इसको एल्केन बनाते हैं तो ये एथेन हो जाएगा और इसको हम एल्कोक्सी बना देते हैं तो ये एथॉक्सी हो जाएगा। तो हम फर्स्ट इसको लिख सकते हैं एथॉक्सी, एथॉक्सी, देन आ जाएगा आपका एथेन, एथॉक्सी एथेन, ये आईयूपीएसी नेम हो जाएगा। पहले एल्कोक्सी बना दें, जब दोनों ही आर सिमिलर हैं, इधर भी एथेन है और यहां भी इथेन है, तो हम किसी एक को बना दें एल्कोक्सी, जैसे ये एल्कोक्सी तो एथॉक्सी, देन आ जाएगा आपका ethane, two carbon chain ethane, ठीक है, एथॉक्सी एथेन। अब बात करें हम इसके कॉमन नेम की। कॉमन नेम क्या होगा, दोनों आर सिमिलर है, इसको एथिल बोलेंगे, ये भी एथिल है, तो डाई एथिल ईथर आ जाएगा, di ethyl ether, di ethyl ether इसका कॉमन नेम हो जाएगा इस कंपाउंड का। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करें इस एग्जांपल को देखें, इसमें ऑक्सीजन के एक तरफ तो मैथिल है और एक तरफ इसमें फेनिल या मैं कह दूं बेंजीन रिंग प्रेजेंट है। ठीक है, अब आईयूपीएसी नेम के अकॉर्डिंग आपको वो चेन सेलेक्ट करनी है, मेन हाइड्रोकार्बन चेन आपको वो बनाना है जिसमें नंबर ऑफ कार्बन ज्यादा है। तो जाहिर सी बात है इसमें कार्बन सिक्स कार्बन है और ये बेंजीन बड़ी रिंग है, ये एक छोटा कंपाउंड है या मैं कह दूं एक छोटा ग्रुप है, कार्बन केवल अकेला है, तो इसको तो हम बना लेते हैं मेन हाइड्रोकार्बन चेन और इसको बना देते हैं हम एक सब्स्टिट्यूएंट एल्कोक्सी। तो ये तो हो जाएगा आपका मैथॉक्सी, ये हो जाएगा बेंजीन। तो पहले सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखेंगे हम मैथॉक्सी, इसको हम लिख देंगे मैथॉक्सी और ये आ जाएगा आपका बेंजीन, मैथॉक्सी बेंजीन। तो ये इसका आईयूपीएसी नेम हो जाएगा। बात करें इसके हम कॉमन नेम की, तो एक तरफ है मैथिल और एक तरफ है फेनिल। जब हम इसको कॉमन नेम लिखेंगे तो बेंजीन रिंग को हम क्या कहेंगे, फेनिल कहेंगे। जब कॉमन नेम लिखेंगे तो ये मैथिल होगा, ये फेनिल होगा। मैथिल आपका एम से स्टार्ट होता है, फेनिल आपका पी से स्टार्ट होता है। इंग्लिश अल्फाबेट में एम पहले आएगा, तो हम क्या लिखेंगे इसका common name, methyl, methyl phenyl, methyl phenyl ether, methyl phenyl ether, ये इसका कॉमन नेम हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट कंपाउंड की हम बात करें, दो बेंजीन रिंग के बीच में ऑक्सीजन है, दो बेंजीन के बीच में ऑक्सीजन है, इसका आईयूपीएसी नेम क्या होगा? किसी एक को तो एल्कोक्सी बनाना है, मान लो इसको मैं एल्कोक्सी बना दूं तो फेनिल के साथ ऑक्सीजन फिनॉक्सी कह सकते हैं इसको, phenoxy, phenyl plus oxygen phenoxy. और ये आप एज ए हाइड्रोकार्बन चेन समझें, बेंजीन रिंग जब मेन हाइड्रोकार्बन चेन के फॉर्म में यूज होती है तो उसको हम बेंजीन लिखेंगे, और जब benzene ring as a substituent use होती है, एज ए प्रीफिक्स होती है, तो फिर उसको हम फेनिल लिखते हैं। तो फेनिल प्लस ऑक्सी फिनॉक्सी, और ये हो जाएगा आपका बेंजीन, बेंजीन। तो इसको हम आईयूपीएसी में क्या लिखेंगे, पहले एल्कोक्सी देन एल्केन। तो पहले हम लिखेंगे फिनॉक्सी, पहले हम लिखेंगे फिनॉक्सी, देन हो जाएगा बेंजीन, फिनॉक्सी बेंजीन, ये इसका आईयूपीएसी नेम हो जाएगा। बात करें हम इसके कॉमन नेम की, दोनों बेंजीन रिंग, हम इसके कॉमन नेम की बात करते हैं तो दोनों तरफ बेंजीन रिंग है, दोनों तरफ सिमिलर ग्रुप है, मतलब दोनों आर सिमिलर हैं, तो डाई एल्किल, तो डाईफेनिल, डाईफेनिल कह सकते हैं इसको हम, डाईफेनिल ईथर, डाईफेनिल ईथर इसको हम कह सकते हैं। ठीक है, ठीक है बेटा। नेक्स्ट एग्जांपल आपके लिए है, आप खुद इसको ट्राई करें, इसका क्या नाम होगा, और आप इसके लिए इसका आंसर आप कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, आई होप कि आपको ईथर्स का आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर अच्छे से समझ में आया होगा। ठीक है, और इसी तरह की नेक्स्ट क्लासेस देखने के लिए आप अपने चैनल को ज्वाइन करें और सब्सक्राइब करें और इन वीडियोस को रेगुलरली आप स्टडी करते रहें। ठीक है बेटा, थैंक यू, बाय।